नमस्कार दोस्तों दोस्तों Tirupati Balaji हिंदू तीर्थ के सबसे पवित्र धार्मिक स्थलों में से एक है, जो कि भगवान विष्णु के अवतार श्री वेंकटेश्वर जी को समर्पित है और यह आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले के तिरुमला पर्वत पर स्थित है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Tirupati balaji कैसे पहुंचे, वहां पहुंचकर रहने और खाने की व्यवस्था कैसे करें, Tirupati balaji के दर्शन कैसे करें, Tirupati balaji हमें कब जाना चाहिए। इसके साथ ही साथ अंत में ये भी बताएंगे कि Tirupati balaji घूमने में कितने दिन का समय लगेगा और कितना खर्चा आएगा। तो सारी की सारी जानकारी आज की इस वीडियो में देखने के लिए मिलेगा, जिससे आपको Tirupati balaji जाने में काफी सहूलियत मिल जाएगी। उसके लिए आपको सिर्फ वीडियो को पूरा देखना है और आपका अपना चैनल Awara Vlogs को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि Tirupati balaji कैसे पहुंचे। दोस्तों Tirupati balaji पहुंचने के लिए सबसे आसान तरीका है बाई ट्रेन का। दोस्तों अगर आप ट्रेन से यात्रा करना चाहते हैं तो आप देश के बड़े शहरों जैसे दिल्ली, कोलकाता, मुंबई से Tirupati balaji के लिए तिरुपति रेलवे स्टेशन तक आ सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहां पर ज्यादातर ट्रेन नहीं रुकती है। तो दूसरा विकल्प है रेणिगुंटा जंक्शन, जो तिरुपति शहर से सात किलोमीटर पहले ही पड़ता है, तो आप वहां पर भी उतर सकते हैं। दोस्तों तिरुपति रेलवे स्टेशन या फिर रेणिगुंटा जंक्शन पर पहुंचने के बाद आपको तिरुपति से तिरुमाला जाना पड़ता है। तिरुपति रेलवे स्टेशन से तिरुमाला मंदिर की दूरी बाईस किलोमीटर है और रेणिगुंटा रेलवे स्टेशन से बत्तीस किलोमीटर है। दोस्तों जब आप तिरुपति रेलवे स्टेशन से बाहर आएंगे तो तिरुपति ट्रस्ट की तरफ से तिरुमाला जाने के लिए हर आधे घंटे में बस की सुविधा फ्री में उपलब्ध है। दोस्तों अगर आपके पास ऑनलाइन यात्रा पास है तो आप बस में डायरेक्ट बैठकर आप तिरुमाला के लिए प्रस्थान कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ट्रस्ट वाली बस में जगह नहीं मिलती है तो रेलवे स्टेशन के बाहर हर पांच मिनट के अंतराल पर प्राइवेट जीप और ए पी एस की बसें चलती हैं। दोस्तों प्राइवेट जीप का किराया सौ रुपए होता है, लेकिन अगर आप A P S R T C बस से जाते हैं तो उसका किराया पैंसठ रुपए पर पर्सन के हिसाब से होता है। दोस्तों अगर आपके पास ऑनलाइन पास है तो आप रेणिगुंटा जंक्शन से भी डायरेक्ट तिरुमाला के लिए जा सकते हैं और आपको नब्बे रुपए का टिकट लेना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास यात्रा पास नहीं है तो आप तिरुपति रेलवे स्टेशन से दो किलोमीटर दूर स्थित श्रीनिवासन कॉम्प्लेक्स में या फिर रेलवे स्टेशन से साढ़े तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित सर्वदर्शन टोकन काउंटर से कई घंटों लाइन में खड़े होकर आप अपना ऑफलाइन यात्रा टोकन ले सकते हैं। दोस्तों ई पास लेने के बाद रेलवे स्टेशन से चार किलोमीटर की दूरी पर एक चेक पोस्ट आता है, जहां पर आपके सारे सामान की अच्छी तरह से जांच होती है और यहीं पर आपका यात्री पास भी चेक होता है। दोस्तों अगर आपने ऑफलाइन पास ले रखा है या फिर ऑनलाइन पास ले रखा है, दोनों पास इसी चेक पोस्ट पर चेक किया जाता है। और वन टाइम यूज कोई भी प्लास्टिक जैसे पानी की बोतल आप वन टाइम यूज करते हो, इस चेक पोस्ट के बाद आप उसको लेकर अंदर नहीं जा सकते हो। चलिए दोस्तों बात करते हैं कि बाई फ्लाइट से तिरुपति बालाजी कैसे पहुंचे। दोस्तों तिरुपति बालाजी मंदिर का सबसे करीबी हवाई अड्डा तिरुपति अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा है, जो तिरुपति शहर से मात्र सत्रह किलोमीटर और तिरुपति बालाजी मंदिर से चालीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। दोस्तों तिरुपति हवाई अड्डा से तिरुपति शहर जाने के लिए आपको टैक्सी की सुविधा मिल जाएगी और तिरुपति शहर पहुंचने के बाद आप या फिर टैक्सी के माध्यम से तिरुपति बालाजी मंदिर पहुंच सकते हैं। चलिए दोस्तों अब हम अपने हिसाब से तिरुपति से तिरुमाला पहुंच गए हैं। अब हमको यहाँ पर रहने और खाने की व्यवस्था कैसे करनी है। दोस्तों तिरुमाला पहुंचकर बस से उतरते ही थोड़ी दूरी पर आपको सी आर ओ ऑफिस मिल जाएगा, जो कि तिरुपति ट्रस्ट का है। वहां पर आपको काफी सस्ते रूम मिल जाते हैं। दो बेड रूम का किराया मात्र पचास रुपए से लेकर पंद्रह सौ रुपए तक चार्ज किया जाता है। ये किराया डिपेंड करता है कि आप ए सी या फिर नॉन ए सी रूम में से कौन सा रूम ले रहे हैं। लेकिन दोस्तों तिरुपति बालाजी यात्रा पर जाने से नब्बे दिन पहले ही आप वहां पर ठहरने की व्यवस्था ऑनलाइन बुकिंग करके जरूर जाएं। लेकिन दोस्तों अगर आपने ऑनलाइन रूम की बुकिंग नहीं की है तो यहां पर आकर आप ऑफलाइन भी रूम बुक कर सकते हैं। उसके लिए आपको चार से पांच घंटे लाइन में खड़ा होना पड़ेगा, क्योंकि दर्शनार्थियों की भीड़ बहुत ज्यादा होती है और फेस्टिवल के समय ज्यादा भीड़ होने पर आपको रूम नहीं मिलेगा। इसलिए जाने से पहले आप अपना रूम तिरुमला ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर बुक कर लें। दोस्तों इसका लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाकर वहां पर अपना रूम बुक कर सकते हैं। दोस्तों इसके साथ ही साथ एक और विकल्प है, अगर किसी को ऑनलाइन और ऑफलाइन रूम टिकट नहीं मिला है तो सी आर ओ ऑफिस के पास एक यात्री सदन है, यहाँ पर फ्री लॉकर सर्विस उपलब्ध है। आप अपना आधार कार्ड दिखाकर लॉकर सर्विस ले सकते हैं और लॉकर में सामान रखने के बाद आपको एक स्लिप दिया जाएगा। इसके साथ ही साथ आपको एक चटाई भी दिया जाएगा, तो आप चटाई बिछाकर वहां के हॉल में आप आराम कर सकते हैं। अगर आपको नींद लगी है तो आप सो भी सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा आपको तिरुमला में कोई भी प्राइवेट होटल नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप प्राइवेट होटल में रुकना चाहते हैं तो आपको तिरुपति शहर में बालाजी मंदिर से बाईस किलोमीटर पहले ही ठहरना पड़ेगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं खाने पीने की। तिरुपति बालाजी में यात्रियों को नाश्ता और खाने की व्यवस्था ट्रस्ट द्वारा फ्री सुविधा उपलब्ध है, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो आप वहां पर जाकर वेंकटेश्वर जी का प्रसाद ग्रहण कर सकते हैं। दोस्तों नाश्ते का समय सुबह नौ बजे से ग्यारह बजे तक होता है और दोपहर का लंच ग्यारह बजे से चार बजे तक होता है। वहीं शाम का भोजन पाँच बजे से लेकर रात दस बजे तक होता है। दोस्तों अगर आप यहाँ पर खाना नहीं चाहते तो इसके अलावा यहाँ पर कई सारे प्राइवेट रेस्टोरेंट भी हैं, जहाँ पर आप वेज और नॉन वेज दोनों तरह का खाना खाने को आपको मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों लोग यहाँ पर बालाजी का दर्शन करने के लिए आते हैं, इसलिए ज्यादातर यात्री यहाँ पर वेज खाना खाना ही पसंद करते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं कि हमें तिरुपति कब जाना चाहिए। दोस्तों tirupati balaji की एक झलक दर्शन पाने के लिए हर दिन लाखों सैलानी पहुंचते हैं, लेकिन यहाँ जाने के लिए सबसे बेस्ट समय अक्टूबर से मार्च के बीच का होता है, क्योंकि गर्मियों के दिनों में यहाँ का तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है, जिससे लाइन में खड़े होने पर काफी ज्यादा गर्मी महसूस होती है, जिससे यात्रा करने में आपको थोड़ा तकलीफ हो सकता है। वहीं अगर आप किसी फेस्टिवल के समय बालाजी जाते हैं तो आपको काफी ज्यादा लंबी लाइन लगानी पड़ सकती है। चलिए दोस्तों बात करते हैं कि tirupati balaji का दर्शन कैसे करें। दोस्तों tirupati balaji के दर्शन करने से पहले सभी यात्रियों को वहीं पर काउंटर से ई पास बनवाना पड़ता है, जो कि बिल्कुल फ्री बनाया जाता है। दोस्तों पास बनवाने के लिए आपके पास अपना एक पहचान पत्र साथ में होना अनिवार्य होता है, जैसे कि वोटर I D card या फिर आधार कार्ड। दोस्तों आपके साथ जितने भी लोग हैं, अगर आपके पास चार लोग हैं, पांच लोग हैं, छह लोग हैं, सबका अपना अपना प्रूफ होना चाहिए। दोस्तों अगर आप ऑफलाइन ई पास टिकट लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सी आर ओ के पास लाइन तिरुपति में ही लगाना पड़ेगा, जैसा कि वीडियो में मैंने आपको पहले ही बता दिया है, जहां पर आपको ऑफलाइन पास बिल्कुल फ्री मिलेगा, लेकिन इसके लिए आपको पांच से छह घंटे लाइन में लगना पड़ेगा और आपके साथ जितने भी मेंबर हैं सबको लाइन में लगना पड़ेगा। और हो सकता है कि आपको आज की डेट का पास ना मिले बल्कि नेक्स्ट दिन का पास मिले। दोस्तों अगर आप इतनी लंबी लाइन से बचना चाहते हैं तो हमारी राय है कि आप बालाजी यात्रा के नब्बे दिन पहले ही ऑनलाइन पास बुक करके ही जाएं। दोस्तों यहाँ पर एक स्पेशल लाइन है जिसका किराया तीन सौ रुपए पर पर्सन होता है, जिसको वी I P पास बोला जाता है। दोस्तों ये पास लेने के बाद भी आपको पाँच से छह घंटे में लगने के बाद ही दर्शन करने के लिए नंबर आता है, लेकिन नॉर्मल पास होने पर आपको बारह घंटे तक लाइन में खड़ा होना पड़ सकता है। दोस्तों दर्शन करने से पहले दर्शनार्थियों को तिरुमला पर्वत में ही मंदिर परिसर के पास स्थित पुष्करणी कुंड में स्नान करना होता है। इसके बाद सबसे पहले बृहस्पति स्वामी का दर्शन करना होता है। इनके दर्शन करने के बाद ही बालाजी स्वामी जी के दर्शन करने का प्रावधान है। दोस्तों यहाँ पर दर्शन करने से पहले एक बात ध्यान से नोट कर लें, चाहे लड़के हों या लड़कियां, आपको फुल स्लीव ड्रेस पहनकर ही पूजा करने के लिए आगे जाना है। लड़के चाहें तो यहाँ पर दो सौ रुपए की धोती पहनकर दर्शन करने के लिए अंदर जा सकते हैं। अगर यहाँ पर आप हाफ ड्रेस में जाते हैं तो आपको दर्शन करने के लिए मना कर दिया जाएगा, इसलिए आप फुल कपड़े पहनकर ही दर्शन करने के लिए आगे जाएं।
दोस्तों इसके बाद आप जय गोविंदा का नारा लगाते हुए वेंकटेश्वर स्वामी के दर्शन करने के लिए लाइन में लग जाइए और दर्शन मिलने का समय जो होता है वो लगभग चौबीस घंटे लाइन में लगकर कर सकते हैं। दोस्तों लेकिन आप किसी त्योहार जैसे दिवाली, दशहरे के समय जाते हैं तो दर्शन करने के लिए दो दिन लाइन भी लगाना पड़ सकता है। दोस्तों लाइन में ही ट्रस्ट की तरफ से हर समय नाश्ता और पानी की व्यवस्था की जाती है। इसके साथ ही साथ आराम करने के लिए जगह जगह पर स्टेयर बनाए हुए हैं जहां पर आप विश्राम भी कर सकते हैं। दोस्तों मंदिर में दर्शन करने के बाद आप लड्डू काउंटर पर जा सकते हैं। यहां का लड्डू भक्तों को प्रसाद के रूप में दिया जाता है। लड्डू प्रसादम मंदिर की रसोई में तैयार किया जाता है। इसे मंदिर बोर्ड तिरुमला तिरुपति देवस्थानम द्वारा पोटू के नाम से जाना जाता है। चलिए दोस्तों अब आगे बात करते हैं कि तिरुपति बालाजी में बाल दान क्यों किया जाता है। दोस्तों तिरुपति में केश दान की बहुत पुरानी परंपरा है। इसका अर्थ है कि बालों के साथ अपने अहंकार, घमंड और बुराई को त्याग देना। इसलिए हजारों लोग यहाँ पर रोजाना अपने बाल दान करते हैं। दोस्तों बालों को दान करने के लिए आपको एक टोकन लेना पड़ता है। अगर आप चाहें तो अपने होटल के पास भी नाई को बुलाकर आप अपने बालों को दान कर सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं कि बालाजी की यात्रा में कितने दिन लगते हैं। दोस्तों बालाजी में दर्शनार्थियों की कभी कभी भीड़ ज्यादा होने की वजह से यहाँ पर दर्शन करने के लिए छत्तीस घंटे भी लग जाते हैं। इसीलिए कम से कम तीन दिन का समय निकालकर ही आप बालाजी के दर्शन की यात्रा पर आ सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं सबसे आखिरी और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि बालाजी घूमने में कितना खर्चा आता है। दोस्तों तिरुपति बालाजी घूमने का कुल खर्च आपके तिरुपति तक पहुंचने के टिकट और होटल के खर्च को काट दिया जाए तो आप यहां पर आसानी से पच्चीस सौ रुपए में दर्शन कर सकते हैं। दोस्तों यहां पर एक बात नोट करने वाली ये है कि आपके शहर से तिरुपति रेलवे स्टेशन तक का किराया नहीं जोड़ा गया है। दोस्तों हम आशा करते हैं कि अगर आप तिरुपति बालाजी की यात्रा की प्लानिंग कर रहे हैं तो इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। दोस्तों इस वीडियो में बताई गई जानकारी अगर आपको पसंद आया हो और आपके लिए दस परसेंट भी काम में आया हो तो आपका अपना चैनल आवारा व्लॉग्स को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। हमें भी आपके सपोर्ट की जरूरत होती है। आपकी यात्रा सफल, सुखद, मंगलमय हो। जय हो बालाजी महाराज की।